नमस्कार, मेरा नाम है DR PURU DHAWAN और आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं IgA nephropathy के बारे में। IgA nephropathy को इडियोपैथिक माना जाता है, यानी इडियोपैथिक यानी कि जिस बीमारी के बारे में हमें पता ही नहीं है वो क्यों हो रही है, किस वजह से हो रही है। मगर 2014 में Columbia University के अंदर एक रिसर्च हुई थी 20,000 IgA nephropathy patient के ऊपर, जहां पर देखने की कोशिश की गई थी कि IgA nephropathy क्यों हो रही है, क्योंकि IgA इम्यूनोग्लोबुलिन तो हर किसी के पास है, बट कुछ लोगों के अंदर ही देखा जाता है कि IgA इम्यूनोग्लोबुलिन किडनी को नुकसान पहुंचा रहा हो, उन्हीं को ही IgA nephropathy ही क्यों हो रही है। तो जो उसका रिलेशनशिप देखा गया वो देखा गया, पाया गया कि वो आपकी गट के साथ है, यानी अगर आपकी आंतें खराब चल रही हैं, आपका पेट खराब चल रहा है, तो आपको IgA nephropathy होने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तो इस पे जो रिसर्च हुई थी वो बहुत बड़ी नहीं है, उसका जो लिंक है मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, उस पर जाकर आप देख सकते हो। बट सवाल ये है कि उसमें फाइंडिंग मिली, किसकी मिली? आपकी इंटेस्टाइन्स की मिली, और बहुत जेन्युइन बात है। अब, अब IgA nephropathy के पेशेंट में हमने करना क्या है, किस चीज़ का ध्यान रखना है, अगर हमने गट को ध्यान में रखकर अगर हम अपनी कंडीशन को बेटर कर सके तो कैसा रहेगा। तो जितने भी IgA nephropathy के पेशेंट हैं जो इस वीडियो को देख रहे हैं, जो उनका ट्रीटमेंट चल रहा है, मैं चाहता हूं कि अगले एक महीने के अंदर वो फटाफट एक बार आके ज़रूर मिले, क्योंकि आज तक कभी भी मैंने भी किसी भी IgA nephropathy पेशेंट को गट के साथ लिंक करके नहीं देखा है। हमने उसे किडनी का ही इडियोपैथिक रोग माना है। बट मैं अब चाहता हूं कि एक बार हम दोबारा से री इवेल्युएट करें अपने जितने भी IgA nephropathy के पेशेंट हैं, जिससे उनकी गट की हेल्थ को हम उनकी किडनी की हेल्थ से रिलेट कर पाएँ। मैं मानता हूं ये थोड़ा सा मुश्किल रहेगा, आपको आना पड़ेगा, और जो भी अपडेट होगा, जो भी मेरी फाइंडिंग्स होंगी पेशेंट के साथ, मैं उसको इसी चैनल के ऊपर आगे भी शेयर करूंगा आपके साथ। अब सवाल ये होता है कि आपकी इंटेस्टाइन्स का आपकी बीमारी के साथ रिलेशनशिप कैसे बन सकता है। अगर आपकी बॉडी में, अगर आपका खाना, आपके खाने के अंदर फाइबर कम है, आपकी फाइबर कम होने की वजह से हमारे गट के अंदर जो माइक्रोबायोम होता है उसकी हेल्थ पे फ़र्क पड़ता है। हमारी जो आंतें होती हैं वो सिंपल आपको लगता होगा क्योंकि वो ट्यूब लाइक हैं जैसे आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, बट ऐसा नहीं है। अगर इसके अंदर हम डीप जाएंगे तो हमें देखने को मिलता है कि यहाँ पे बहुत सारे बैक्टीरिया रहते हैं। गुड बैक्टीरिया भी है, बैड बैक्टीरिया भी हैं। ये खाने को डाइजेस्ट करने में हेल्प करते हैं, और जब ये इसको डाइजेस्ट कर रहे होते हैं तो बॉडी में बहुत सारे टाइप के एंजाइम्स यानी केमिकल्स को वो बना रहे होते हैं जो हमारी बॉडी को सुचारू रूप से चलाने में हेल्प करता है। Gut health का, हमारी आंतों का हमारे ब्रेन से रिलेशनशिप बहुत क्लियर है। माइग्रेन जैसी बीमारियां भी हमें लगता है कि सिर में दर्द हो रहा है, बट उसका रिलेशनशिप कहाँ होता है? हमारी इंटेस्टाइन्स में होता है। पार्किंसन हो गया, अल्जाइमर्स हो गया, इनका रिलेशनशिप सेट हो चुका है, जहां पर यह बताया जाता है कि ये आपकी गट से होने वाली बीमारियों में से एक है। अब ये क्यों मैं बात कर रहा हूँ, इसको भी हम समझने की कोशिश करेंगे। जो रिसर्च पेपर है उसमें ये भी बताया गया है कि IgA nephropathy एशिया और एशिया पैसिफिक कंट्रीज़ में ज़्यादा देखने को मिलता है। अफ्रीकन कंट्रीज़ में बिल्कुल देखने को नहीं मिलता। अब ऐसा क्या हो सकता है कि जब शरीर हमारा एक जैसा है तो बीमारियां भी हमारी एक जैसी ही भी है, तो वहाँ पर हमें कम देखने को क्यों मिल रहा है? वो है हमारे जीन्स की वजह से। कुछ जीन्स ऐसे होते हैं जहाँ पर हमारे इंटेस्टाइन जल्दी इफेक्टेड हो जाती है। कुछ जगह पे ऐसा होता है कि हमारा फूड कुछ ऐसा होता है जिसकी वजह से हमारे जीन्स बदलना शुरू हो जाते हैं over the period of time, generation to generation. वो हम जो खाना खा रहे हैं या हम खाना ढंग से उसको पचा नहीं पा रहे, जो हमारे इंटेस्टाइन्स के जो जीन्स हैं वो इफेक्टेड होने शुरू हो जाते हैं, जिसकी वजह से IgA nephropathy एशिया कंट्रीज़ में ज़्यादा देखने को मिलती है। अब हमने करना क्या है इसको भी हम बात कर लेते हैं। तो हमें अपनी Gut health पे आज से काम करना शुरू करना है। अब Gut health को हम कैसे जज करें ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो उसमें काम आता है वो है Stool Chart. अब अपने आप स्क्रीन पे देख रहे हैं एक Stool Chart. इसके अंदर स्टूल की यानी आपका जो मल है वो किस शेप में आ रहा है उस पर डिपेंड करता है, वो बताता है कि आपकी इंटेस्टाइन्स के अंदर चल क्या रहा है। अगर स्टूल बहुत ज़्यादा हार्ड आ रहा है, बहुत ज़्यादा कड़ा आ रहा है, यानी कॉन्स्टिपेशन चल रही है। अगर वो you know hard, पहले हार्ड आता है फिर सॉफ्ट हो जाता है, तो वो भी कॉन्स्टिपेशन में ही काउंट होता है। बट अगर आपका जो स्टूल है अगर वो स्नेक की तरह आ रहा है, लंबा लंबा आ रहा है, तो वो आपकी अच्छी Gut health के बारे में इशारा कर रहा होता है। तो हमने क्या करना होता है कि अपनी जो पेट का जज करने के लिए अपने स्टूल को जज करना होता है। अगर स्टूल के अंदर, हमारे मल के अंदर फाइबर की मात्रा अच्छी मात्रा में है तो हमारी Gut health को हम अच्छा मान लेते हैं। अगर हमारा पेट दिन में एक बार या दो बार में साफ हो रहा है और पेट साफ होने के बाद आपको पेट में लाइटनेस, मरोड़ महसूस होते हैं, तो Gut health अच्छी मानी जाती है। तो ये कुछ जजमेंट होती है जिसकी हेल्प से हम गट की हेल्थ के बारे में आइडिया लगाना शुरू करते हैं। आयुर्वेद में भी मल की परीक्षा बताई गई है। अगर आपने किया हुआ मल शेप सही है, वो तैर जाता है, यानी वाटर के अंदर तैर जाता है, तो वो स्टूल अच्छा होता है। अगर वहीं पे स्टूल आपका डूब जाए, यानी जब आप पॉट पे करते हैं वो डूब जाए, तो वो अच्छा नहीं माना जाता। मुझे पता है कि ये आपको सुनने में बड़ा अजीब लग रहा है, बट ये काम की चीज़ बहुत है, तो ये अच्छा नहीं माना जाता। अगर स्टूल आपका पॉट पे लग जाए, फ्लश करते हो और वो फ्लश ढंग से ना हो, तो वो अच्छा नहीं माना जाता। तो आपको अपनी स्टूल की हेल्थ से अपनी गट की हेल्थ का आपने आइडिया लगाना है कि आपकी कंडीशन क्या चल रही है। आपके अगर स्टमक में, इंटेस्टाइन्स में अगर आपको यहाँ पे भारीपन, दर्द महसूस होता है, गैस बहुत ज़्यादा बनती है, यानी आपकी गट की हेल्थ ठीक नहीं चल रही। अब इसका सॉल्यूशन क्या है? किसी भी तरह से आपकी Gut health खराब चल रही है तो उसका सॉल्यूशन क्या है? उसका सॉल्यूशन बहुत सिंपल सा है, वो है नेचुरल फाइबर। अब नेचुरल फाइबर हमें कहाँ से मिलता है? हमें मिलता है फ्रूट से, वेजिटेबल से। अब फ्रूट एंड वेजिटेबल के अंदर भी फाइबर दो टाइप का होता है, एक होता है सॉल्यूबल फाइबर, एक होता है इनसॉल्यूबल फाइबर। यानी एक फाइबर हम खाएंगे वो बिल्कुल एब्जॉर्ब हो जाएगा, फाइबर तो गया बट वो बिल्कुल एब्जॉर्ब हो गया। दूसरा फाइबर होता है इनसॉल्यूबल, जो कि हम जैसा खाते हैं वैसा ही उसको हम पास आउट करते हैं।
ये फाइबर क्यों ज़रूरी है? क्योंकि हमारे जो बैक्टीरिया हमारे इंटेस्टाइन्स में रहते हैं वो इसी के ऊपर रहते हैं। दूसरा, ये बैक्टीरिया का खाना भी है, यानी वो दो चीज़ें प्रोवाइड कर रहा है हमारे गट के बैक्टीरिया को, गुड बैक्टीरिया को। पहला है शेल्टर, यानी उनके रहने की जगह, और दूसरा है उनका खाना। अगर आपके खाने में फाइबर नहीं होगा तो आपने अपने अच्छे बैक्टीरिया को, अपने दोस्तों को क्या नहीं दिया, रहने की जगह नहीं दी और उनको खाना नहीं दिया, तो वो अपनी जो बायोडाइवर्सिटी होती है वो कम करना शुरू कर देते हैं, यानी उनके लिए वहाँ पे रहना हार्ड हो जाता है। जब उनके लिए रहना हार्ड हो गया तो जो कमज़ोर बैक्टीरिया होते हैं, कमज़ोर इन द सेंस कि डेलिकेट होते हैं, वो बनना शुरू कर देते हैं, वो लुप्त होना शुरू हो जाते हैं, जिससे हमारे इंटेस्टाइन्स के अंदर जो बायोडाइवर्सिटी होती है, यानी जो प्रजातियां होती हैं बैक्टीरिया की, वो कम होनी शुरू होती है, जिसकी वजह से हमें डिफरेंट डिफरेंट टाइप की बीमारियां होनी शुरू हो जाती हैं। तो इसका सोल्यूशन ये है कि आपने मल्टीपल टाइप के फाइबर इंटेक करने हैं। कभी भी एक फ्रूट रोज मत खाओ, शिफ्ट करके खाओ। जितनी भी हो सके वेजिटेबल्स उनका मैक्सिमम इंटेक करने की कोशिश करो। ये नहीं कि सिर्फ रोज घिया खा रहे हो, तोरी खा रहे हो, टिंडे खा रहे हो, सिर्फ इस पे नहीं रहना है। आपने जितनी भी वैरायटी ऑफ वेजिटेबल्स मार्केट में अवेलेबल हैं वो सारी की सारी यूज़ करनी है, क्योंकि आपको नहीं पता कि आपके बैक्टीरिया को कौन सी वेजिटेबल पसंद है, कौन सा फाइबर पसंद है। तो हम क्या करते हैं, वैरायटी ऑफ फाइबर का इंटेक करते हैं with the help of fruits and vegetables. तो आप रफली एक ना गोल्डन रूल अपने माइंड में रखो कि आपने हर हफ्ते हर हफ्ते 30 से 40 टाइप की वेजिटेबल एंड फ्रूट खाने हैं। वो ड्राई फ्रूट्स भी हो सकता है, वो फ्रूट्स एप्पल खा रहे हो, पपाया खा रहे हो, बनाना खा रहे हो, पाइनएप्पल ले रहे हो, कुछ भी लो, बट आपने लेना है। बट किडनी पेशेंट के साथ एक और दिक्कत होती है कि जितने फ्रूट्स हम एक नॉर्मल इंसान को दे सकते हैं वो हम किडनी पेशेंट्स को नहीं दे सकते। तो यहाँ पर मैंने बोला ज़रूर है, बट आपने ध्यान के देना है कि आपने खट्टे फ्रूट्स नहीं खाने अगर आप किडनी के पेशेंट हो, क्रिएटिनिन आपका हाई है, यूरिया आपका हाई है, जीएफआर आपका लो है, तो आपने खट्टे जो फ्रूट्स हैं वो बिल्कुल भी इंटेक नहीं करने। बट फिर भी आप जितने भी फ्रूट्स आप खा सकते हो उनको आप चर्न करना स्टार्ट करो। जैसे एक दिन जामुन खा लिया, एक दिन हमने पपीता खा लिया, एक दिन हमने एप्पल खा लिया, एक दिन हमने पियर खा लिया, तो इनकी आप रोटेशन करनी स्टार्ट करो और साथ में सैलेड्स को भी इंक्लूड करो, क्योंकि फ्रूट्स पे रिस्ट्रिक्शंस हो हैं आपकी, बट आपकी जो सैलेड्स हैं उन पे रिस्ट्रिक्शंस बहुत कम है। सिर्फ एक टमाटर को छोड़ के बाकी सारी सैलेड्स आप खा सकते हो, चाहे वो आपकी कैबेज है, वो ब्रोकली है, वो आपका कैरेट है, रेडिश है, अनियन है, सब कुछ आप इंटेक कर सकते हो। तो variety of salad and variety of fruits का आप जब इंटेक करोगे तो आपकी Gut health ऑटोमेटिक तरीके से हेल्थी रहनी शुरू होगी। जितना हो सके फाइबर का इंटेक करोगे। कभी भी आप आटा लेते हो तो आटे को छानो नहीं, उसके अंदर अगर आप थोड़े से फाइबर डालने के लिए आप यूज़ करना चाहते हो, जैसे हम उसमें चना ऐड कर देते हैं, बाजरा ऐड करते हैं, वो आप कर सकते हो।
चिया सीड्स बहुत अच्छा सोर्स होता है फाइबर का। चिया सीड्स को आप ले सकते हो किसी भी फॉर्म में, अगर आप चम्मच से ऐसे उसको लेना चाहते हो तो वैसे भी ले सकते हो। किसी चीज़ की पुडिंग बना रही है, कोई चीज़ आप खा रहे हो उसके अंदर भी आप ले सकते हो। तो ये आपकी गट की हेल्थ के लिए अच्छा है। अगर आपकी Gut health अच्छी है, अगर किडनी की दिक्कत सॉल्व नहीं होती तो बाकी सारी दिक्कतें सॉल्व हो जाती हैं। आपका जो डायबिटीज़ है, बीपी है, वो भी कंट्रोल हो रहा होता है with the help of gut. अभी कैसे कंट्रोल होता है कि कैसे आपका बीपी और शुगर को कंट्रोल करने में आपको हेल्प करता है, कोलेस्ट्रॉल को हेल्प करने में, कंट्रोल करने में हेल्प करता है ये फाइबर, इसको मैं नेक्स्ट वीडियो में बनाऊंगा। बट अभी के लिए आप ये मान के चलो कि अगर आपको iga nephropathy है या नहीं है, आपका क्रिएटिनिन लेवल हाई है या नहीं है, आज से अगर आप अपनी गट के बारे में सोचना शुरू करोगे ना कि मेरे को इंटेस्टाइन्स के लिए क्या देना है, मेरे को अपने दोस्तों को क्या देना है, जो हमारे माइक्रोबायोम है उसको क्या देना है, तो आपका जो माइंड सेट है वो चेंज होना शुरू हो जाएगा। आप variety of vegetable and fruits का इंटेक करना स्टार्ट करोगे, जो कि आपकी बॉडी के लिए अच्छा रहेगा, नुकसान तो कुछ हो नहीं रहा। तो आप अपने डाइट को इवेल्युएट करो कि आपने आज क्या खाया, क्या आपकी डाइट में फाइबर था या नहीं था। फिर मॉर्निंग में उसे जज करो कि अगर आपका स्टूल टेस्ट पास हो रहा है तो आपने अच्छा किया है, अगर स्टूल टेस्ट आपका फेल हो रहा है तो आपके इंटेक में, खाने के इंटेक में कोई ना कोई कमी रहेगी, फाइबर की कमी रहेगी, जिसको हमने अगली बार पूरा करना है। तो इस तरह से इवेल्युएट करते हुए अपने आप को एक पॉइंट में मेरे ख्याल से मुश्किल से हफ्ता दस दिन लगता है इन चीज़ों को समझने में। एक बार आप समझ जाओगे उसके बाद आपको हेल्दी रहने से कोई नहीं रोक सकता। मैं उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से आप iga nephropathy gut health के बीच में रिलेशनशिप की होने की संभावना को समझ गए होंगे। मैं कंफर्म नहीं कर रहा, अगर हम इसको करते भी हैं, जो सोल्यूशन मैंने आपको दिया इसको हम करते भी हैं तो कोई हार्म नहीं है। इसको एक बार आप जरूर करके देखिएगा। और जो मेरी रिक्वेस्ट है कि जितने भी iga nephropathy के पेशेंट चल रहे हैं, बहुत टाइम से नहीं आए हैं, विजिट नहीं किया है, एक बार वो क्लिनिक पे विजिट करें, जिससे हम उनकी Gut health के और उनकी कंडीशन के बारे में रिलेशनशिप को क्लियर कर सके कि वो रिलेशनशिप है या नहीं है। इसी के साथ आप सभी से चलने की आगे चाहूँगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।